क्या कर रहा हूँ मैं? दर्पन में देख रहा हूँ आप लोग भी प्रती दिन देखते होंगे? परन्तु प्रती दिन अपना मुख देखने के बाद भी उस पर लिखी एक बड़ी सीख देखना भूल जाते हैं अब आप कहेंगे कैसी सीखी? तो जाईए एक बार फिर से दर्पन के सामने जाईए और मुख खोल कर देखिए क्या देखेगा? दंध पंक्ती और जीभा? है ना? अब विचार कीजिए दंध जन्ध के पस्चात आते हैं एक नहीं दो बार आते हैं परंतु मृत्यू से पूर्ण नश्ट हो जाते हैं और जीभा, जन्ध पहले सी होती है परंतु मनश्य के मृत्यू के पस्चात भी उसके अस्तिभ्र में रहती है एनाश्चर की बाद दंध कठोर होते हैं जीभा खोमर परंतु फिर भी दंत नश्ट हो जाते हैं जीवा नहीं होती यही रहस्य है कि हठी और कठोर लोग शीघ्र नश्ट होते हैं और कोमल लचीले अवशक्ता के अनुसार स्वयम में परिवर्तन ला सकने में सक्षम लोगों का ही अस्तित्वे रहता है अर्थार परिस्थितियों के अनुसार स्वयम को लचीला बनाना सीखिए और आपका जीवन सरल हो जाएगा संबंध एक सहारा होता है जीवन का और संबंधी वो होते हैं जिनसे अवशक्ता पढ़ने पर सहायता मांगी जा सकते जिन पर विश्वास किया जा सके की बुरे समय में वो हमारे काम आएंगे तभी ऐसा भी हुआ होगा कि आप के पास कोई सहायता मांगने आया या ऐसा भी हो सकता है कि आप किसी के पास सहायता मांगने गए हैं परंतु प्रश्ण ये उठता है कि क्या केवल किसी के मनतव्य में उसकी सहायता इसलिए कर देनी चाहिए चुकि वो आपका संबंधी है अब आप कहेंगे कि ये कैसा प्रश्ण हुआ तनिक सोची एक अस्तर बनाने वाला जब अस्तर बनाता है तो ये अस्तर किसको देना है उसका अधिकार उसी के पास होता है वो चाहे तो ये अस्तर किसी को भी दे सकता है वो एक सैनिक को भी दे सकता है या एक दाकू को भी और यही अस्तर तो भिन्म कार कर सकती यदि दाकू के हाथों में आ गए है तो उसका भय दिखाकर वो लोगों को लूटेगा, निर अपराधों का रक्त बहाएगा सहायता करने वाले की भी अवस्था ऐसी ही होती है इसलिए किसी की सहायता करने से पूर ये विचार कर लेना आवश्यक है कि किसे क्या, कब, और कितनी सहायता देनी चाहिए कि उसका दुर उपियोग ना हो, जड़ि आपकी सहायता से कोई अधर्म हुआ तो उसके उत्तरदाई आप भी होंगे जीवन में कई बार ऐसे अफसर आते हैं कि आप लोगों से मिलने जाते हैं और उनसे कुछ अकांशाय भी रखते हैं और कई बार जीवन में ऐसे अफसर भी आते हैं कि लोग आप से मिलने आते हैं इसलिए अत्तियों का सम्मान करने से पूर सदा कुछ बातों को स्मरन रखना अवश्यक होता है यदि कोई आपके पास मिलने आता है तो उसके तीन कारण हो सकते हैं पहला कारण होता है भाव दूसरा आभाव और तीसरा अप्रभाव तो जैसा अजथी उसको वैसा ही सम्मान दे यदि आपके पास कोई भाव से आया तो उसे केवल आपका प्रेम चाहिए आपका सानिध्य चाहिए और यदि कोई आप भाव में आया तो उसकी उतनी सहायता अवश्य करें जितना आप करने में सक्षम हो परन्तु इतनी अधिक भी ना करें कि वो उस सहायता का दुरुपयोग कर बैखे और यदि कोई प्रभाव में आया तो स्वयम पर अभिमान ना करे चुकि कभी न कभी जीवन में आप भी थाव अभाव और प्रभाव के चक्रविव में फस सकते हैं यदि जल को मुठी में कसकर बांधें तो जल कैसे अपना मार्ग बना कर निकल जाता है इसी धारा की भादन यही अवस्था हमारे अपनों के साथ भी होती है अधिकतर हम जिनसे प्रेग करते हैं हम सदा उन्हें अपने समीप रखना चाहते स्वयम से दूर नहीं होने देना चाहते चिंता करते हैं है खाते हैं कि कहीं उनके साथ या उनसे कुछ बुरा घटितना हो जाते और ऐसे में हमारे अपने ही हम से दूर हो जाते हैं ठीक मुठ्थी में बन्धे जल की भाद इसलिए जिनसे आप प्रेम करते हैं उन्हें स्वतंत्र कर दीजिए उनकी सोच को स्वतंत्र बनने दीजिए उन्हें अपने मार स्वयम ढूनने दीजिए क्योंकि आप सदा उनके साथ उन्हें मार दिखाने के लिए नहीं रहने वाज़े इसलिए अपनों के साथ अवश्चर है परन्तु उन्हें बादे नहीं जन के पस्चाद बालक जब पहली बार अपने नेत्र खोलता है तो उसका मन उच्छुकता से भरा होता है कि ये संसार क्या है उसे क्या दिख रहा है ये उसके जीवन का नया आरंब होता है परन्तु जैसे हम धीरे धीरे बड़े होने लगतें अनुभावर जित करतें हमारे मन की उच्छुथा, हमारे जीवन का चाओ होने लगता है करनिक सोचिये, जब हम सुभा सूकर जखते हैं अपनी आपे खोलते हैं तो उसे ही हम अपने जीवन का प्रारंध समझ लेतो, सुभा से लेकर संध्या तक के समय को ही अपने जीवन जीने का समय समझ लेतो, कितने स्पूर्टी आ जाई गया, कितने काम कर पाएंगे, कितने लक्ष अर्जित कर पाएंगे, पलो से मिलकर घड़ी बनते हैं, खड़ी से मिलकर प्रहर, प्रहर से मिलकर दिन बनते हैं और दिनों से माह और वर्ष, यदि आप अपना हर पर, हर प्रहर विश्वास से जिये, हर दिन कुछ साह से जिये, तो आपका संपून जीवन साथत हो सकता है मनुष्य अपना जीवन विश्वास पर जीता है परन तू विश्वास किसका? तनिक सोचिए किस पर विश्वास है आपको? महापुर्शो की कही बातों पर ग्रन्थों में लिखे ग्यान पर माता पिता की सीख पर या मित्रों के दिये गए निर्देशों पर या फिर मेरी कही बातों पर ये सब विश्वास अपूर्ण है जब तक आप को स्वयम पर विश्वास ना हो यदि विश्वास करना है तो पहले अव विश्वास करने के विज्ञान को भी सीखना चाहिए आप किसी की बातों पर विश्वास न करें आप अपने मन से पूछे अपनी अंतर आत्मा से प्रश्ण करें और जो उत्तर मिलेगा वही सबसे उचित होगा जब आप अपने मन अपनी अंतर आत्मा पर विश्वास करना सीख जाएंगे तो नीती ज्ञान सब आपके भीतर से स्वतह उम्डएगा और यदि आप स्वयम पर ही विश्वास ना कर पाए तो धर्म ग्रंथों में लिखे श्लो महापुर्शों की वानी मादा पिता की सीख या मित्रों का निर्देश कोई भी लाब नहीं दे पाए एक पिता होने के नाते आप अपनी संतान के लिए क्या करते हैं उसके लिए बहुत सारी सुविथाये जुटादा बहुत सारा धन कमाते हैं है नहीं और क्या आपको ऐसा लगता है कि यही उचित है आपकी संतान के लिए इस पंची को देख रहे हैं ये भी संतान को जन देता है उन्हें पालता है पोसता है उड़ना सिखाता है और भोजन का प्रबंद भी करना सिखाता है परंतु उनके बड़े हो जाने के बाद उनके क्यों चुकि यदि इसने संतान को सब कुछ करके दे दिया तो संतान क्या करेगी वो अपनी संतान को तब तक भूजन कराता है जब तक उसकी संतान स्वयम भूजन का प्रबंध करने में सक्षम नहीं हो जाता और उसका लाब ये मिलता है कि उसी की भाती उसकी संतान आज निर्भर बनती है इसलिए अपनी संतान को उतनी ही सुविधाय दें जितनी आवश्यक है मोह को प्यागें आपका उनसे मोह उन्हें कभी आज निर्भर नहीं बनने दें अपनी संतान को कर्म करना सिखाईगी यदि आपके संतान कर्म करना सीख गए तो वो धन्थ स्वयम कमा लेगी और यदि वो आलसी अकरमन में बन वेड़े तो आपके संचित धन्था भी नाश कर देगी संसार में सबसे बड़ा संबंध कौन सा है अब आप पूछेंगे कि ये कैसा प्रश्न हो इसका उत्तर तो बड़ा सरल है यही न परन्तु इस प्रश्न के भी कई उत्तर है कोई कहेगा माता और पुत्र का संबंध तो कोई कहेगा पिता पुत्री का संबंध तो कोई पती पत्नी का और तो कोई भक्त और भगवान का संबंध परंतु तनिक गहराई से देखेंगे तो पाएंगे कि ये सारे संबंध या तो जन्व से जुड़े होते हैं या समाज में बना दिये जाते हैं या फिर किसी अकांग्षा के चलते बनते हैं तो सबसे बड़ा संबंध कौन सा होता है? उलज गए ना? सबसे बड़ा संबंध होता है मित्रता का चुकि मित्र हम स्वयंग चुनते हैं जिसमें ना कोई अकांग्षा होती है ना ही कोई स्वार्थ छिपा होता है यदि कुछ होता है तो केवल साथ का आनन अपने बीते दिनों को स्मरण कीजी जब आप घर से बाहर निकलते होंगे तो सबसे पहले किसका स्मरण होता था? मित्र का परंतु जैसे जैसे मनुष्य बड़ा होता जाता है सफल होता जाता है मित्र छूटते जाते और फिर वो अपनी आये अपने जीवन के स्तर के अनुसार मित्रता करने लगता है उसके मन में ये विचार आजाता है कि मित्रता बराबरी वालों से ही होनी चाहिए यही सोच अनुचित है चुकि मित्रता बराबर वालों से नहीं होती मित्रता हमें बराबर करती इसने नए मित्र अवश्य बनाई परन्तु अपने पुराने मित्रों को भूलिएगा बड़ तो हेलो दोस्तों आपको विडियो काफी पसंद आया होगा विडियो अच्छा लगा होगा तो चैनल को सब्सक्राइब करें लाइक करें और फ्रेंज को शेर करें अगर आपको कुछ प्रॉबलम है तो आप कमेंट बॉक्स में जाकर कमेंट करें तो फिर मिलता हूँ आपको एक नई विडियो में धन्यवाद